लंबे वक्त से चली आ रही अटकलों के बीच मंगलवार को आखिरकार लेफ्ट नेता kanhaiya kumar congress पार्टी में शामिल हो ही रहे हैं। kanhaiya kumar के साथ गुजरात के विधायक JigneshMavani भी congress का दामन थामेंगे, लेकिन इन दोनों नेताओं की एंट्री से पहले ही congress में इसको लेकर दंगल शुरू हो गया है। एक तरफ मनीष तिवारी ने सवाल खड़े किए हैं तो वहीं भाजपा भी अब congress पर हमलावर हो गई है। kanhaiya kumar और JigneshMavani मंगलवार दोपहर को नई दिल्ली में congress ज्वाइन कर सकते हैं। वह पार्टी के बड़े नेताओं की मौजूदगी में congress का दामन थामेंगे। एक तरफ जहां हाल ही के दिनों में congress से कुछ युवा नेताओं की एग्जिट हुई है, ऐसे में ये दो बड़े चेहरे एंट्री ले सकते हैं। आपको बता दें, congress के सांसद और वरिष्ठ नेता मनीष तिवारी ने kanhaiya kumar के एंट्री पर सवाल खड़े किए हैं। मनीष तिवारी ने ट्वीट कर लिखा है कि कुछ कम्युनिस्ट नेताओं के congress में आने की अटकलें चल रही हैं। ऐसे में 1973 में छपी कम्युनिस्ट इन congress पढ़ी जानी चाहिए। चीज़ें जितनी बदलती हैं उतनी ही समान लगती हैं। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी ने कन्हैया और जिग्नेश की एंट्री के बहाने congress पर निशाना साधा। BJP नेता अमित मालवीय ने ट्वीट कर लिखा कि सर्जिकल स्ट्राइक की एनिवर्सरी पर congress भारत तेरे टुकड़े होंगे वाले congress kanhaiya kumar और JigneshMavani को स्वीकार कर रही है। ये कोई संयोग नहीं है। भारत के टुकड़े करने वालों के साथ हाथ मिलाना congress की आदत है। वहीं आपको ये भी बताते चलें, BJP प्रवक्ता संबित पात्रा का कहना है कि टुकड़े-टुकड़े गैंग ने भारत तेरे टुकड़े होंगे का नारा दिया था, इन्हें congress अपनी पार्टी में शामिल करा रही है। rahul ghandhi पहले ही जेएनयू में जाकर इनके साथ खड़े हुए थे और अब वो इस ओर आ रहे हैं। गौरतलब है कि जेएनयू में कथित नारेबाजी विवाद से चर्चा में आए kanhaiya kumar लगातार केंद्र सरकार के खिलाफ एक्टिव रहते थे। kanhaiya kumar ने लेफ्ट पार्टी की ओर से लोकसभा चुनाव लड़ा था, लेकिन हार गए थे। कन्हैया ने बिहार चुनाव में भी पार्टी के स्टार प्रचारक की भूमिका निभाई थी, लेकिन अब वह congress का दामन थाम रहे हैं।